तो दोस्तो जैसा कि आप सबने टाइटल में देखा होगा आज हम बात करने वाले हैं मारूती सिजुकी स्ट की मोडिफकेशन के बारे में जिसको बेस वैरियंट से टोप वैरियंट में कनवर्ट करवाया है सोरब मान जी ने जो की है इस गाड़ी के ओनर तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इस गाड़ी की सारी मोडिफकेशन के बारे में इसकी एकसेसरी के बारे में प्राइसी के बारे में यूजिक सिस्टम के बारे में लेकिन इस सबसे पहले आप सबसे एक छोट इसी रिक्वैस्ट है की हो सके तो हमारे चैनल को कि आपके लिए बिल्कुल फ्री है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और बैल आइकन दबाए ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं तो हमारे पास है Swift का LXI variant जिसको बड़े ही अच्छे तरीके से modify करवाया हुआ है सोरब जी ने एक headlights को छोड़के गाड़ी का हर major part जो है वो काफी अच्छे तरीके से modify करवाया हुआ और देखने में काफी अच्छा लग रहा था कि हमने सोचा क्यों आप सब के साथ इसकी modification ज तो हमें देखने को मिल जाते हैं 2200 इनका price है और वहीं अगर हम बात करें DRL की तो 3000 प्राइस है DRL का जो फोग लैंग के साथ जो है इंस्टॉल की हुई है और वहीं अगर हम बात करें 60-15 का जो टायर है और इनका जो price है 6300 हर टायर का जो है price है और इन अलोईज की खास बात यह है कि यह काफी light weight है जिसकी वज़े से mileage पे impact नहीं आ रहा है मैं बात में आपको इसकी mileage भी शो करूँगा मीटर में side में उपर की तरफ अगर हम बात करें तो indicators जो हमें base variant में देखने को मिलते थे उनको इन्होंने replace करा दिया है chrome accessory से जो की देखने में काफी ज्यादा aggressive look दे रही है जिसका price है 1000 और जो जो base variant के हमें rear view mirrors देखने को मिलते थे वो भी इन्होंने top variant से replace करा दिया है और generally यह हमें 12 पीछे की तरफ तो पीछे की तरफ भी काफी अच्छी modification करवा रखी है हमें diffuser देखने को मिल जाता है इसके अलावा जो tail lights है वो completely changed है diffuser के अगर हम price की बात करें तो 1800 का जो इसका price है और यहां पीछे की तरफ हमें logo भी देखने को मिल जाता है जिसका price है 400 और यहां अगर हम अगर tail lights की बात करें तो tail lights का जो price है वो है 11,000 जो की देखने में काफी unique और काफी sporty लुक दे रही है इस गाड़ी को आप देख सकते हैं इसका indicator और lights गूप होने के वज़े से शायद आपको इसकी जो lights है वो अच्छे से नहीं दिख रही होगी इसलिए आपको हम इसका night view द तो overall इस गाड़ी की back profile जो हो देखने में काफी ज़्यादा अच्छी लग रही है और side profile की बात करें तो side से भी यह गाड़ी काफी ज़्यादा sporty लुक दे रही है तो यह थी इस गाड़ी की side और back profile और अब हम आपको इस गाड़ी की सबसे खास modification के बारे में बताने वाले है जो की इस गाड़ी का music system तो यह है इस गाड़ी का music system नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो नीचे हमें woofer मिल जाता है रोग फोर्ड के original और उपर जो है चार speakers का set मिल जाता है pioneer के जो speakers है और इनका price जो है वो 4400 है चारो का एक set जो है 2200 का है और इन woofers को चलाने के लिए यह sound quality की तो sound quality के अगर हम बात करें तो अगर आप music lover है तो आपका इस पर दिल आने वाला है क्योंकि इसकी sound quality है वो काफी ज्यादा अच्छी है हम आपको own करके सुनाते है इसका sound वीडियो में शायद आपको beats जो है इतने अच्छे से ना सुनाई दियों क्योंकि recorder का जो माइक होस में इतनी capability नहीं होती है कि इतनी ज्यादा high volume base को वो record कर सके तो यह तो था इस गाड़ी का music system और यहाँ अगर हम बात करें इंटिरियर्स की तो इस गाड़ी की इंटिरियर्स जो है वो भी modified है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको wooden finish देखनों को मिल रही है साइड में आपको modification देखनों को मिल रही है यह है इस गाड़ी के seat covers और यह इस गाड़ी का meter 19 की mileage जो है इस गाड़ी को मिल रही है लोई wheels के साथ और इसके लावा अगर हम बात करें अंदर की तरफ dashboard में भी हमें wooden finish देखनों को मिल जाती है और अगर हम बात करें touch screen की तो 24,000 का जो यह touch screen system है इसके इलावा अगर हम बात करें overall interior cost की तो 30,000 जो है modification interior cost है तो यह था तो है इस गाड़ी का overall modification जिसको करोल बाग डेली से modify करवाया गया और आपको कैसा लगा आप हमें comment box में ज़रूर mention करेगा इसके लावा अगर आपके कोई question है तो वो भी आप comment करके हमें पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छे लगे तो subscribe and like करना मत भूलेगा so thank you guys for watching thank you